हेलो गाइस, आज मैं इस वीडियो को लेके आया हूँ जिसमें मैं pu की मेरिट लिस्ट के बारे में बताऊंगा। तो दोस्तों, pu की मेरिट लिस्ट आ चुकी है जो कि TENTATIVE MERIT LIST है। तो चलिए चेक करते हैं कैसे हमें मेरिट लिस्ट ओपन करनी है, कैसे हमें वो देख सकते हैं। तो सबसे पहले हम सर्च करेंगे pucetpg। Search करने के बाद हम सबसे पहले ये ओपन कर लेंगे। तो ये ओपन करने के बाद यहाँ पे कुछ ऐसा इंटरफेस होगा। तो हम यहाँ पे online admission P U C H D dot A C dot in open कर लेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरिट लिस्ट आ चुकी है, टेम्परेरी मेरिट लिस्ट होगी ये। तो दोस्तों यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। तो इसके बाद हम कोर्स सेलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पे हम advance diploma in Persian select कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो फर्स्ट नंबर पे है तो उसकी admission के लिए मतलब कि रैंक वन है, जो भी मेरिट बनी है। नंबर टू पे रैंक टू है, टू होगा, नंबर थ्री पे रैंक थ्री होगा, नंबर फोर पे रैंक फोर होगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं रैंक दिए हुए हैं। तो आप राइट साइड देख सकते हैं। राइट साइड जाने के बाद यहाँ पे आपको पूरे के पूरे मार्क्स आपके बता दिए जाएंगे, कैसे कैसे आपके मार्क्स शो हो रहे हैं, कैसे मार्क्स ऐड हुए। तो जैसे कि इसके टेंथ के मार्क्स सेवेंटी टू है, ट्वेल्थ के सिक्सटी परसेंट, तो क्वालिफाइंग मार्क्स टू सिक्सटी टू थे और क्वालिफाइंग मार्क्स टोटल थ्री हंड्रेड आए। तो जिसमें इसके ओवरऑल मार्क्स एनसीसी नहीं था तो इसलिए एनसीसी भी नहीं ऐड हुआ। तो यहाँ पे अप्रूव दिया हुआ है। तो गाइज़ इसका ओवरऑल अप्रूव हो चुका है। तो नीचे ये भी आप देख सकते हैं, इसका भी अप्रूव हो चुका है, इसका भी अप्रूव हो चुका है। जो फोर्थ वाला है rejected by deputy diploma in course in Persian not attached. तो यहाँ पे अभी फॉर्म फ़िलहाल के लिए रिजेक्ट किया हुआ है। तो ये जिसका भी फॉर्म होगा वो उनको मेल करें, जो भी उनका ये जो डिप्लोमा है, जो भी आपको सर्टिफिकेट मांगा हुआ है वो आपको अटैच करना पड़ेगा। तो अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें एंड सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। अगर आपके पास कोई भी क्वेरी है तो आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं, मैं उसका ज़रूर रिप्लाई करूंगा। मेरी वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।